आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक फेमस पंजाबी सिंगर अफसाना खान की बायोग्रफी तो आएए जानते हैं उनकी सक्सेस स्टोरी अफसाना खान एक इंडियन सिंगर है जो मेंली पंजाबी म्यूजिक इंडिस्ट्री में काम करती है वह सिद्धू मूसवला के साथ पंजाबी सौंग जट सरयाम वे तुढका कर दे गाने के लिए जाने जाती है अफसाना खान का जन 13 जुन 1994 को श्री बादल सहीब के गाउं में हुआ था अफसाना ने अपनी स्कूलिंग गाउं बादल के गवर्मेंट सीनिर सेकेंडरी स्कूल से की और वह ग्रेजुएट है अफसाना का जन यूजिकल फैमिली में हुआ था उनके पिता और दादा सिंगर थे जब अफसाना बहुत छोटी थी तब ही उनके पिता की दैथ हो गई और अपनी फैमिली के फ़नेंशल हेल्प करने के लिए अफसाना ने बहुत कम उम्र में गाना शुरू कर दिया था अफसाना के पिता का नाम लेट शीडा खान और मा का नाम आशा बेगम हैं उनका एक छोटा भाई है जिनका नाम खुदा बख्ष हैं और वह भी एक सिंगर हैं उनकी चार भेने भी हैं कौर, रमन खान, रजिया सुल्टान और मीतू खान अफसाना ने सिंगर के रूप में 2012 में सिंगिंग रियालिटी शोओ वॉइस ओफ पंजाब सीजन 3 में पाटिसपेट करके अपने करियर के शुरुआत की वह शोओ में टॉप 5 में पहुची इसके बाद उन्होंने सिंगिंग रियालिटी शोओ राइजिंग स्टार्स में पाटिसपेट किया अफसाना डिफरेंड लाइब म्यूजिकल कॉंसर्ट में भी परफॉर्म करती हैं उन्होंने कई पंजाबी सॉंग्स गाये हैं जिन में तो तेरा माही मिले जानी विजानी चंदीगर शहर और जूती जार के शामिल हैं खान को सॉंग जर्त सर्याम वे तू ढका कर दे गाने के बाद काफी पॉपिलरिटी हासिल हुई और अफसाना खान ने एक इंटर्वी में खुलासा किया कि वह रियालिटी शो रैजिंग स्टार्स के ओडिशन के लिए आई तब उन्हें शायद ही कोई बॉलिवूड गाना पता था। उन्होंने तुरंत रिचा शर्मा द्वारा गया गया, जग सूना-सूना लागे, सौंग तयार किया और आउडिशन दिया। और लखीली उन्हें शो में सिलेक्ट कर लिया गया। उन्होंने कभी भी फॉर्मल म्यूजिक ट्रेनिंग नहीं लिये। बिना किसी ट्रेनिंग के लिए अफसाना एक बहुत ही अच्छे सिंगर बन गई है। और काफी पॉपिलर हो गई है। तो गाइस ये थी सिंगर अफसाना खान की बायग्रफी। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्षेन में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंकिस सो मच पर वाचिंग दिस वीडियो।